जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय श्री हरि विष्णु भगवान जी की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज हम आपको पुरुषोत्तम मास महात्म्य के तेरहवें अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। पुरुषोत्तम मास का ये पावन समय चल रहा है। इस पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने से अनंत गुना पुण्य फल प्राप्त होता है। अन्य दिनों में भगवान की भक्ति से जो पुण्य फल मिलता है, इस पुरुषोत्तम मास में वही फल अनंत गुना होकर प्राप्त होता है। तो पुरुषोत्तम मास के तेरहवें अध्याय की कथा इस प्रकार है। नैमिषारण्य तीर्थ में उपस्थित शौनक आदि सब ऋषियों ने सूत जी महाराज जी से आज पूछा है कि कृपया हमें यह बताइए कि राजा दृढ़ धनवा ने पुरुषोत्तम मास के स्नान, व्रत और पूजा से क्या प्राप्त किया। उन्हें विशाल राज्य, पतिव्रता स्त्री, पौत्र आदि अनंत सुख और योगी जन दुर्लभ भगवान का लोक कैसे मिला। सारी कथा सुनाने की कृपा कीजिए। आज सूत जी महाराज कहने लगे हैं कि हे ऋषियों, श्री नारायण भगवान जी ने भी देवऋषि नारद जी को ये कथा पहले कही थी, वही मैं तुम्हें सुनाता हूँ। हे मुनियो, यह पाप नाशक कथा गुरु मुख से जैसे मैंने सुनी थी, वही दृढ़ धनवा राजा की कथा मैं तुमको सुनाता हूँ। श्री नारायण भगवान देवऋषि नारद जी से कहने लगे हैं कि हे नारद, राजा दृढ़ धनवा की गंगा जी के समान पवित्र पुरानी कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, इसे पूरी श्रद्धा भावना से सुनो। चित्रधर्मा राजा के बड़े तेजस्वी, सत्यवादी, धार्मिक, सर्वगुण संपन्न पुत्र राजा दृढ़धनवा हुए हैं। उन्होंने चारों वेद बड़ी प्रसन्नता तथा चतुरता के साथ पढ़े। जिस प्रकार भूली बात दोहराने पर भी याद हो जाती है, उसी प्रकार गुरु जी से एक बार सुनने मात्र से आपने सभी वेद याद कर लिए। विद्या अध्ययन करने के बाद गुरु जी को दक्षिणा देकर आज्ञा प्राप्त कर अपने पिता के नगर में आए हैं। नगर निवासियों को आनंदित करते हुए अपने महल में पहुंचकर पिताजी को प्रसन्न किया। तब राजा ने विचार किया कि अब मुझे बाकी बचे समय में प्रसन्न मुख दो भुजा वाले मुरलीधर भगवान श्री कृष्ण जी की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि उनसे बढ़कर और कोई परम सत्य नहीं है। इस कारण मुझे वन में जाकर श्री कृष्ण भगवान की आराधना करनी चाहिए और घर, धन, स्त्री, पुत्र आदि के प्रेम पाश को काटना चाहिए। ऐसा दृढ़ निश्चय करके अपने योग्य पुत्र दृढ़ धनवा पर राज्य भार छोड़कर राजा ने मन में त्रिलोकीनाथ भगवान श्री कृष्ण जी का ध्यान करते हुए तपस्या प्रारंभ की है तथा राजा चित्रधर्मा तपस्या करते करते वैकुंठ धाम को प्राप्त हुए हैं। भगवान की भक्ति हो तो ऐसी कि भगवान की याद करते करते, तपस्या करते करते ठाकुर जी के धाम में मनुष्य चला जाए। राजा दृढ़धन्वा ने पिता के वैकुंठ वास के समाचार को सुना। पितृभक्त महाराजा दृढ़धन्वा ने हर्ष और शोक में विद्वानों के कथना अनुसार पिता के क्रियाकर्म किए हैं। पवित्र नगर पुष्करावर्तक में नीति शास्त्र में निपुण राजा राज्य करने लगा। उसकी सुंदर स्वभाव वाली विदर्भ देश के राजा की पुत्री गुण सुंदरी नाम की धर्म पत्नी थी। जिस प्रकार राजा दृढ़धन्वा का मन सदैव ठाकुर जी के चरणों में लगा रहता था, श्री किशोरी जी के चरणों में लगा रहता था, ठीक उसी प्रकार उनकी धर्मपत्नी गुण सुंदरी का मन भी भगवान श्री राधा कृष्ण जी के चरणों में लगा रहता था। राजा दृढ़धन्वा की धर्मपत्नी गुण सुंदरी ने चार सुंदर चतुर्पुत्र उत्पन्न किए हैं तथा चारुमती नाम की एक कन्या को जन्म दिया है। उनके चारों पुत्र माननीय शूरवीर थे। उनके नाम चित्रवाक, चित्रवाह, मणिमान तथा चित्रकुंडल थे। श्री नारायण भगवान देवऋषि नारद जी से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे मुनिवर, एक दिन रात्रि में सोते समय राजा विचार करने लगा कि यह सब सुख किस बड़े पुण्य का फल है। मैंने कोई तपस्या नहीं की, ना कोई दान किया है, ना कोई हवन ही किया है। इस समय किसके पास जाकर अपने इस सौभाग्य का कारण जानूं। इस प्रकार विचार करते करते रात्रि बीत गई है। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठकर राजा ने स्नान आदि नित्य कर्म किया है। प्रातःकालीन संध्या करते हुए सूर्य उदय होने पर अर्घ्य देकर भगवान जी की कृपा से ब्राह्मण आदिकों का स्वागत सत्कार, नमस्कार, दान आदि देकर उनको प्रसन्न किया है। घोड़े पर सवार हुए हैं। राजा घोड़े पर सवार हो शिकार खेलने के लिए वन में जा पहुंचे। वहां पर उन्होंने मृग, वाराह, सिंह और अन्य अनेकों भयानक पशुओं का शिकार किया है। एक मृग राजा दृढ़धन्वा के बाण द्वारा बिंध कर उस वन से दूसरे वन में भागने लगा। राजा ने भागते हिरन के खून की गिरी बूंदों को देखते हुए पीछा किया, किंतु वो हिरन कहीं जाकर छिप गया और राजा वन में भटकते रहे। बहुत समय तक वन में भटकते भटकते राजा को प्यास सताने लगी और वह व्याकुल हो गए। जल की खोज करने पर उन्हें एक बड़ा सा सरोवर दिखाई दिया है। वहां पर उन्होंने जाकर शीतल जल पिया है, फिर किनारे पर जा बैठे हैं। राजा ने वहां पर एक बड़ा पुराना वट का वृक्ष देखा है। उस वृक्ष से घोड़े को बांधकर राजा वहां पर बैठ गए हैं। उसी वृक्ष पर एक तोता आकर बैठ गया। वह तोता मनुष्यों की सी बोली में बोलने लगा। राजा उसे सुनकर बड़े आश्चर्य में पड़ गए। वह तोता कहने लगा कि हे राजन, इस संसार में अनेकों सुख हैं, उन्हें देखकर तू परम तत्व का विचार नहीं करता है, तब भला इस संसार को कैसे पार कर सकेगा। आज राजा के सामने वह तोता कई बार इसी प्रकार कहने लगा, जिसे सुनकर राजा प्रसन्न और मोहित हुए हैं। राजा विचार करने लगे कि यह तोता नारियल के समान अगम्य सारपूर्ण श्लोक को बारंबार बोलकर क्या कह रहा है। यह श्री वेदव्यास जी के पुत्र श्री शुकदेव जी तो नहीं हैं, जो संसार में डूबे हुए मुझ जैसे मूर्ख को चेतावनी दे रहे हैं। इस प्रकार राजा विचार करने लगे हैं। इतने समय में ही राजा की वो सेना भी वहां पर आ गई जो शिकार खेलते हुए राजा से बिछड़ चुकी थी। तोता राजा को ज्ञान का यह उपदेश देकर उड़ गया और राजा भी तोते के वचनों को याद करते हुए अपने नगर में आ गए हैं। अपने महल में आकर राजा आज चिंता में डूब गए हैं। राजा ने खाना पीना, बोलना, सोना सब छोड़ दिया। एक दिन राजा के पास एकांत में आकर रानी गुण सुंदरी कहने लगी है कि हे राजन, आप इस प्रकार की उदासी कहाँ से ले आए हैं? उठिए, कुछ तो बोलिए, बातचीत करिए, सुखों को भोगिए। रानी के बार बार अनुनय करने पर भी राजा ने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि राजा तो तोते के उन सार गर्भित शब्दों को बार बार याद कर रहे थे जो कि देवताओं को भी समझ में नहीं आ सकते थे। रानी ने राजा की ये दशा देखकर लंबी श्वास छोड़ी है और बड़ी दुखी हुई है, किंतु सोचने पर भी अपने पति की चिंता का कारण नहीं समझ सकी। राजा को भी इस प्रकार सोचते हुए बहुत सा समय बीत गया तथा इस दशा से उबरने का कोई मार्ग आज राजा को नजर नहीं आ रहा है। जीवन हो तो इस राजा जैसा, जिसने एक बार एक तोते के मुख से ज्ञान की बात सुनी तो उसका मन उधर ही लग गया। आज संसार में जो मनुष्य सुखों को भोग रहे हैं, भोग विलास कर रहे हैं, वो भगवान को याद करते ही नहीं हैं। यदा कदा भगवान की याद आ भी जाए तो उसी क्षण भूल जाते हैं। जो भगवान की भक्ति करते हैं वो तो भगवान को प्यारे होते हैं, लेकिन जो भोग विलास में डूबे हुए हैं उन्हें भगवान कैसे याद आएंगे। लेकिन धन्य है ये राजा जिनके पास पूरा राज्य था, जो राज्य के सभी सुख भोग रहे थे, लेकिन पहले भी उनका मन भगवान के चरणों में लगा हुआ था। लेकिन जैसे ही तोते के उन शब्दों को सुना तो उनका मन राजपाट से हट गया। केवल तोते के शब्दों को याद कर रहे हैं और मन ठाकुर जी के चरणों में लगा हुआ है। एक ही चिंता बार बार हो रही है कि तोते के शब्दों में क्या गहरा अर्थ है, उसे कैसे समझूं, उसे कैसे जानूं। तो यहीं पर आज की इस परम सुंदर कथा का विश्राम होता है। पुरुषोत्तम मास महात्म्य के अगले अध्याय में आप आगे की कथा सुन पाएंगे। तो आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। विचार कीजिए कि जो पुरुषोत्तम मास की कथाएं आप प्रतिदिन सुन रहे हैं, इनका फल पूरे 3 वर्ष तक तो अवश्य मिलता ही है, लेकिन जो विशेष फल है वो भगवान से प्यार होना है। इन कथाओं को सुनकर भगवान से प्यार हो जाता है। संसारिक फल भी 3 वर्ष तक मिलते हैं। साधारण जो कोई मास होता है उसमें भक्ति करने से 1 वर्ष तक फल मिलता है, लेकिन पुरुषोत्तम मास में भगवान की भक्ति करने से पूरे 3 वर्ष तक फल मिलता है। इसलिए इन कथाओं को पूरी श्रद्धा से, प्रेम भाव से सुने। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, श्री हरि विष्णु भगवान जी की पुरुषोत्तम मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।